दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज मैं आपको saur machli banane ka tarika बताऊंगी। टेस्ट में तो दोस्तों आप पूछिए मत कि इसका टेस्ट कितना ज़्यादा अच्छा आता है। तो दोस्तों, ये मैं एक केजी का saur machli ली हूँ। दोस्तों से साफ़ करने का तरीका आपको नेक्स्ट वीडियो में बताई हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि इसे आप कैसे साफ़ करें। इसको बनाने के लिए दोस्तों हमें किन मसालों की आवश्यकता पड़ेगी तो यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो गरम मसाले में एक चम्मच जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, लौंग, काली मिर्च, जायफल, खसखस, जावित्री, हरी इलायची। उसके बाद दोस्तों पेस्ट बनाने के लिए दो प्याज, अदरक और लहसुन ढेर सारा, इन सबका बारीक पेस्ट बना लेंगे। तो हम सारी चीज़ों को काट के मिक्सी जार में डालेंगे। दोस्तों अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है उसे बजाना आप ना भूलिएगा। दोस्तों saur machli में आप लहसुन कंजूसी ना करें डालने में, इसमें लहसुन थोड़ा ज़्यादा डालें। उसके बाद दोस्तों इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, इसका बारीक पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे हम। उसके बाद दोस्तों अब चलते हैं चूल्हे की तरफ। चूल्हे पर रखेंगे कढ़ाई। कढ़ाई गर्म हो रहा है तब तक दोस्तों ये देखिए मैंने मछली को अच्छे से धो करके साफ़ कर ली हूँ। जैसे कि मैंने पहले ही कहा है कि इसको साफ़ करने का तरीका आपको बता दिया है। तो आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से मैंने इसे कट किया और कितनी अच्छी ये मछली है। दोस्तों ये कांटे की मछली है, स्वाद इसका बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। कढ़ाई में मैंने तेल डाल दिया, तेल जैसे गर्म होगा इसमें हम डालेंगे लहसुन। तो यहाँ पे दोस्तों आप लहसुन ज़रूर यूज करें, तेज़पत्ता और प्याज। तो पहले लहसुन को हम फ्राई कर लेंगे। लहसुन जैसे हल्का सा फ्राई होगा वैसे इसमें तेज़पत्ता और प्याज को हम डाल देंगे। इसे भी अच्छे से लाल होने तक फ्राई कर लेंगे। दोस्तों जैसे अच्छे से तड़का हमारा लाल हो जाएगा वैसे इसमें हम जो पेस्ट बनाए हैं वैसे हम ये पेस्ट को ऐड कर देंगे इसमें। तो अदरक, लहसुन और प्याज का पेस्ट को हम अच्छे से फ्राई करेंगे तड़कों के साथ। दोस्तों इन पेस्ट को आपको बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि साइड साइड से तेल बाहर ना आने लगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छे से तेल बाहर आने लगे हैं। ये अच्छे से पेस्ट हमारा भून के तैयार हो गया। अब इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच तीखी लाल मिर्च, अब इसमें दो बड़ा चम्मच धनिया का पाउडर, एक बड़ा चम्मच डालेंगे हम कश्मीरी लाल मिर्च, डेढ़ बड़ा चम्मच डालेंगे नमक के स्वाद अनुसार, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों इसे हम अच्छे से भूनेंगे मसालों को। पानी डालने से दोस्तों मसाले जलते नहीं हैं और अच्छे से फ्राई भी होते हैं। तो आप इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि जब मसाले ऐड करें थोड़ा सा पानी ज़रूर ऐड कर दें, नहीं तो मसाले जलने लगते हैं। जैसे मसाला अच्छे से भुन जाएगा वैसे इसमें मछली ऐड कर देंगे और मछलियों को मसाले के साथ अच्छे से भूनेंगे।
तो जैसे मछली को अच्छे से मसाले में मिला देंगे, वैसे दोस्तों इसे ढक देंगे दो तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पे, जैसे मछली में भी अच्छा सा मसाले का स्वाद आ जाए। दोस्तों वैसे तो मैंने बहुत अलग अलग तरीके की मछली की रेसिपी आपके साथ शेयर की हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो ऊपर दिए आई बटन पर क्लिक करके दोस्तों वीडियो देख सकते हैं कि अलग अलग तरीके की मछली आप घर पे कैसे बनाएं। तो तीन मिनट हो गया दोस्तों मछली को पकते हुए। अब इसमें पानी ऐड कर देंगे। पानी डालने के बाद दोस्तों मछली तुरंत हम नहीं चलाएंगे, नहीं तो टूट जाएगी। अब इसमें हम ऊपर से डाल देंगे गरम मसाला। अब इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि मछली को अभी हमें पकाना है, तो पानी आपको जितना ज़रूरत है उतना ही ऐड करें। उसके बाद मछली को हम मिला देते हैं मसालों के साथ। थोड़ी देर के बाद दोस्तों नीचे से मछली खुद ही छोड़ देती है मसालों के साथ से। तो ये मैंने अच्छे से मिला दिया है। अब इसे ढक देंगे छः सात मिनट के लिए। दोस्तों इतना देर तो आपको पकाना ही है क्योंकि ये मछली सब मछलियों से अलग है और ये थोड़ी तगड़ी भी होती है। तो चेक कर लेते हैं बनी है कि नहीं अब। तो छः सात मिनट के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे से पक गई है। मछली भी आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से पकी हुई है। ये परफेक्ट बन के तैयार हो गई है। अब इसे हम चूल्हे पर से उतार के नीचे रख लेंगे। नीचे रखने के बाद दोस्तों अब इसमें हम हरा धनिया ऊपर से ऐड कर देंगे। अगर आपको हरा धनिया नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, पर हरा धनिया डालने से दोस्तों मछली में तो और भी ज़्यादा अच्छा स्वाद आ जाता है। तो मैं इसे अच्छे से धनिया को मिला दी हूँ। ठंडा होने के बाद दोस्तों इसे हम सर्व कर लेंगे। ठंडा होने के बाद इसका स्वाद और भी ज़्यादा हो जाता है। तो ये मछली अच्छे से ठंडी हो गई है, इसे हम सर्व कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं saur machli हमारी पूरी तरह से बन के कंप्लीट है रोटी चावल से खाने के लिए। तो दोस्तों इस रेसिपी को आप ज़रूर बनाइएगा, खाइएगा और दोस्तों मुझे कमेंट में भी बताइएगा कि आपको saur machli का स्वाद कैसा लगा और कैसे बना था। दोस्तों ये ताज़ी मछली थी, स्वाद तो बहुत ही अच्छा था इसका। और मछली तो आप पूछिए मत इसका स्वाद कैसा था। मछली तो जैसा चिकन लगता, मीट जैसा लगता दोस्तों, सच में इसका मांस बहुत ही ज़्यादा, इसके मांस में स्वाद भी है। और अगर जिनको मछली नहीं भी पसंद है खाना, वो इस मछली को खाएंगे, वो को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताना।